तो दोस्तू जैसे के इस भाई ने हमारे वीडियो के नीचे कमेंट किये है के फेस्बुक पर फ्री फेयर लाइब कैसे करें तो इस भाई के सवाल के हिसाब से हमने यहाँ पर वीडियो बना दिये है जैसे के मेरे Facebook के अंदर Free Fair का Live जा रहे है तो यदि आपके मन में भी कोई सवाल होगा तो वो आप इस वीडियो के नीचे कर सकते है तो दोस्तो यदि आप Free Fair खेलते हैं वो भी अपने Mobile पे ही और आप अपने Mobile पे ही Free Fair को अच्छा तरिके से खेल लेते हैं और अभी अपने Free Fair का Live Streaming Facebook में चलाके अपना Followers बनाना चाते हैं तो फिर इस केस में आज का एफ वीडियो आपके लिए बहुत ही खास उने वाला है क्योंकि भाई लोग आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको दिखाऊंगा और समझाऊंगा किस तरह के से आप लोग अपना Free Fair का Live Streaming Facebook में कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों तो फिर इसके लिए का करना है कि वीडियो को बनासिप के देखते रहना है सो हेलो गाईस मेरा नाम है सूजन और आपके सामने है Technical Top Support तो चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में अपना Play Store आप उपन करके सार्ज पर में टैप करना है प्रिजोम लाइब स्टूडियो तो यह डालते जैसे आप सार्ज पर प्रेस करतेंगे तो ऐसे में जो एप है यह आपके समने दिखाया जाएगा तो वाई लोग योदि आप लोग अपने फोन के माद़ों से लाइब स्ट्रीमिंग करना चाते हैं तो इस केस में इस वले एप को अपने फोन में इस्ट्रीमिंग करना होगा उसके वद्धोस तो इस app के अंदर आप साबको sign up होना होगा तो sign up होने के लिए यहाँ पे 4 option दिया गया है तो इनमें से मैं यहाँ पे Google बले option पे प्रेस कर दूँगा तो जैसे ही आप Google पे प्रेस कर देंगे तो ऐसे मैं आपके phone में जितने भी email ID होगा वो आपके सामने दिखा आप जाएगा तो उनमें से किसी भी email ID पे प्रेस कर दियेगा तो ऐसे मैं आपके साब के अंदर sign up हो जाएंगे sign up होने के बाद यहाँ पे कुछ allow permission मांगेगा तो इन सबको आपको यहाँ पे allow कर देना है चली मैं यहाँ पे फटाफट से allow कर देता हूँ तो जैसे ही आप allow permission दे देंगे तो ऐसे मैं आपके सामने कुछ steps and refresh दिखाया है जाएगा तो चली फालो काव यह आप लोग को सही से समझाते है कि किस तरह के से आप लोग इस app के जड़िये फेस्बूक के अंदर free fair का live streaming कर सकते है तो आप यहाँ पे start करना है उसके बाद नीचे आप सबको तीन option देखने को मिलेगा तो इनमें से middle में जो screen का option दिया गया है तो screen बले option पर simply सबको press करना है तो screen बले बटन पर प्रेस करने पर यहाँ पे okay का बटन दिखने को मिलेगा तो okay बले बटन पर जैसे आप प्रेस कर देंगे तो ऐसे में यहाँ पर display over other apps का permission आप सबको यहाँ पर मांगा जाएगा तो आपको यहाँ पर prism live studio अप को ढून लेना है और उस पर press करके यहाँ पर allow permission दे देना है उसके बाद यहाँ पर आपको simply से back में जाना है back में जाने के बाद दोस्तो आप सबको यहाँ पर ready करने का बटन देखने को मिलेगा तो ready वले option पर simply साब को click करना है उसके बाद दोस्तो यहाँ पर आप सबको set disk tradition का option देखने को मिलेगा तो इस बाद आप सबको simply साब को click करना है click करने के बाद दोस्तो जैसे कि आप सब यहाँ पर देख सकते है कि आप लोग यहाँ पर facebook, youtube, इसके अलबा और भी कहीं सारे option यहाँ पर दिया गया है facebook id का email और password डाल के login करना होगा इसका मतलाब दोस्तो आप जिस facebook id के अंदर या फिर facebook page के अंदर live streaming करना चाते है उस facebook id का email password आपको यहाँ पर सही से डालना है और यहाँ पर login बले बटन पर प्रेस करना है लोग इन करने के बाद आपके नीचे continue as आपका id का name दिखाया जाएगा तो आपके सिंपली से continue पर फ्रेस करना है लोग इन करने के बाद दोस्तो आप सबको यहाँ कुछ settings करना होगा जैसे कि यहाँ पर everyone friends और only me का option दिया गया है तो इनमें से आप सबको यहाँ पर everyone पर टिकमक लगाना होगा, यदि आप अपना live streaming सबको दिखाना चाते हैं, उसके बद नीचे आप सबको my group और my page का option दिखने को मिलेगा, तो भाय लोग आप अपना live streaming कहाँ पर चलाना चाते हैं, यदि आप group में चलाना चाते हैं, तो पर टिकमक लगा दूँगा और यहाँ पर okay कर दूँगा, क्योंकि दोस्तों मैं अपने Facebook पेज में live streaming करना चाता हूँ, जैसे के मेरा Facebook पेज यहाँ पर आ चुके हैं, उसके बद नीचे आप सबको 720p के option दिखने को मिलेगा, तो इस पर प्रेस करना है, उसके बद दोस्तों आप सबको यहाँ पे 720p पे प्रेस करके regulation set करना है, तो भाय लोग आपके internet speed के हिसाब से आप लोग यहाँ पे set कीजिएगा, नहीं कि दोस्तों आपका internet easy solo है, तो इस case में दोस्तों आपका live streaming में problem हो सकते, तो मैं यहाँ पे 1080p में tick mark लगा दूँगा, क्योंकि मेरा internet से ही है जिसे दोस्तों क्या होगा, कि मैंने जो live streaming होगा, वो दोस्तों HD quality में होगा, उसके बाद नीचे video quality पे प्रेस करना है, और यहाँ पे adapt type पे ही रहने देना है, जैसे कि यहाँ पे adapt type पे ही पहले से ही टिक mark लगा हुआ है, उसके बाद नीचे आप सबको bit rate का अपसंदिखने लगा दूँगा, तो भाई लोग मैं आप लोग को बता दूँग, यदि आपका internet अच्छा है, तो इस case में आप लोग यहाँ पे 4000 kbps या फिर इससे कम में ही रखियेगा, जिससे दोस्तों आपका video quality पे तो सही रहेगा ही, यसी के सब दोस्तों live streaming में कोई problem भी नहीं होगा उसके बाद यहाँ पे आप सबको frame date के अंदर 30 fps में ही रहने देना है, जैसा है वैसे ही रहने देना है, बस आपको यहाँ पे ok बले बटन पे press करना है, उसके बाद आपके यहाँ पे please enter the title का एक option दिखने को मिलेगा, तो इसपे simply से press करना है, और दोस्तों आपना live streaming का एक title भी डाल देना है मतलब एक नाम भी डाल देना है चलि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ गेडिना फ्री फेयर मेक्स प्राइक और देना है तो इसे में वाई लोग आपके सामने कुछ सेटिंग्स देखने को मिलेगा इन में से फहर्स नंबर पर मीडिया का दिखान गया है तो इस पर अपको से क्लिक कर चेंपों की आप S === ईतरुपर लगा सकते हैं जैसे काइसे यहां पे एक फॉट्र kार्ग फ्रोट कई लगा को सकते हैं जैसे तो इस थे बcott विया जोरे में कि आपने पर और ऑप यहां पहुत हो जाएका जैसे कि मैंने यहां पर 6 यहां पर mllers कर शोलीeno विडियो घ्लेयो अ इसी के साथ आप यहां पर आप् Shизu कर तो आप आपाइस यहां पर टेक्स एड़ कर सकते हैं जो कि आपके लाइब स्ट्रीमिंग में दिखाया जाएगा उसके वद्दूस्त आपके फोन के जी रूटेट मोड होगा तो रूटेट मोड को आप आप कर दीजिएगा जैसे कि यहां पे जो यूलो का बटन दिया गया है कुछ इस टैप सा यूलो बटन आपको भी दिखाया जाएगा तो आप सब्सक्राइब करना हो दाки अपना फ्री फेयर गेंप को ऊपन करना होेया है जैसे कि आप सब्सक्राइब तो कुछ इस टैप से आप सबको अपना Free Fire Game App को open करके minimize करके रखना है उसके बद फिर से आपको यहाँ पर Presum Live Studio के अंदर आने है उसके बद यहाँ पर यहाँ पर यहलो का बटन दिया गया है तो यहलो बटन पर simply से आपको press करना है और यहाँ पर Start Now का बटन दिखने को मिलेगा तो Start Now वाले option पर simply से आपको click कर देना है तो ऐसे में भाई लोग आपका जो live streaming होगा वो दोस्तों start हो जाएगा तो भाई लोग यहाँ पर आप सबको कुछ settings दिखने को मिलेगा जैसे कि यहाँ पर camera का option दिया गया है तो camera को आप on करके अपना face cam के साथ live streaming कर सकते है इसलिके साथ दोस्तों आप यहाँ पर chat को भी on कर सकते है इसलिके साथ दोस्तों यहाँ पर mic on का भी option दिया गया है इसका मतलब आप game पले करते टाइम अपने viewers के साथ बात भी कर सकते है तो वाए लोग आप लोग यहाँ पर मायक को अप कर दिजएगा यदि आप लोग अपने वीवर्स के साथ बात नहीं करना चाते हैं नहीं ते दोस्तों क्या होगा कि आपके गेms Sound के साथ साथाथ आप जहाँ पर रहेंगे वहाँ का Sound भी Game के अंदर जाएगा तो गेम का जो sound quality होगा वो खड़ाब हो जाएगा इसलिए के साथ दोस्तों आप यहाँ पे audio को on कर दीजिएगा नहीं तो दोस्तों आपका जो game sound होगा वो live streaming के अंदर नहीं जाएगा तो चलिए फोलोग अभी आप लोगों को दिखाते हैं कि मेरे facebook page के अंदर फ्री फेर के live streaming चल रहा है के नहीं तो इसके लिए simply से जैसे के मेरे इस phone में live streaming चालू है चलिए इस phone के अंदर अभी यहाँ पे charge बार में type कर लेते है technical top support जो की मेरा facebook page है तो इसको open करके जैसे मैं यहाँ पे नीचे आता हूँ तो ऐसे मैं आप से यहाँ पे देख सकते है कि यहाँ पे live जा रहे है जैसे कि आप से यहाँ पे देख सकते है तो ऐसे ही दोस्तो आप लोग अपने smartphone के मादों से live streaming अपने facebook page या फिर group या फिर profile के अंदर बहुत ही easily कर सकते है तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आप से अपने यह अच्छे से जान लिये है कि किस तरह के से आप अपने mobile के मादों से ही free fire के live streaming facebook में कर सकते है तो फाइलों का अचके इस वीडियो के अंदर बस ने बतना था वीडियो पसमें देख से लेकर दीजिएगा और कि मन मैं कोई सवाल होगा तो आप निचे कमन कर दीजिएगा और अपने अब देख मने चांग को सब्सक्राइब नहीं किये है तो निचे दिया गया सब्सक्राइब बटन में किलिक एट के साथी में बेल एकुन दवा के और बसक कर लिजिएगा इससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई फ्री फ्वेर से जनकरी वीडियो साब साब के लिए डालूंगा तो इसका नोटे बेकिसन आपके पास पहुँच जाएगा तो चले दोस्तों आज के लिए वाई मिलते हैं अगला वीडियो पर